नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे Septic tank का जो साइज़ है वो हमें कितना देना है और उसी के साथ ही Septic tank का जो पूरा जो सिस्टम है वो किस तरह से होता है वो भी आपको मैं पूरा डिटेल में इस वीडियो में बता देता हूँ। सबसे पहले याद रखिएगा, जब भी आप अपने घर में टॉयलेट बनवाते हो उस वक्त हमें Septic tank बनवाना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि क्या होता है कि टॉयलेट का जो वेस्टेज है, स्लज है, वो हमें Septic tank में स्टोर करना होता है और उसके बाद Septic tank का जो आउटलेट है वो हमें गटर में देना होता है, जो कि म्यूनसिपल पार्टी का गटर होता है उसमें। तो कुछ इस तरह से वहाँ पे सिस्टम चलता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये Septic tank है और इसमें अलग अलग तरह के तीन पार्टीशन वहाँ पे बनवाए हुए हैं, जो बीच वाला और उसी के साथ ही उसके साइड में दो पार्टीशन। यहाँ पे जो है पहला वाला जो है वो है मेन टैंक, उसके साथ जो है वो भी मेन टैंक है और उसी के साथ जो तीसरा वाला जो पार्टीशन है वो है आउटलेट के लिए। कुछ इस तरह से वहाँ पे अरेंजमेंट किया जाता है। जैसे कि आप यहाँ पे देखिएगा, जो पहला वाला टैंक है वो मेन है और उसी के साथ ही जो दूसरा वाला है वो भी मेन टैंक है और तीसरा वाला जो आपको आउटलेट दिखता है यहाँ पे देखिएगा, जो तीसरा वाला जो टैंक है वो आउटलेट के लिए वहाँ पे दिया हुआ है, जहाँ से जो पानी है वेस्टेज वो गटर के लिए जाएगा और बाकी के जो दो टैंक है उसमें जो स्लज है, वेस्ट मटेरियल है टॉयलेट का, वो वहाँ पे स्टोर हो जाएगा। तो कुछ इस तरह से वहाँ पे सभी जो चीज़ें हैं वो होती है Septic tank के बारे में। आपको समझ में आया होगा कि Septic tank का जो पूरा जो सिस्टम है वो किस तरह से चलता है। ओके, तो अब हम जान लेते हैं कि Septic tank का जो साइज़ है वो कितना देना है। Septic tank में तीन अलग अलग तरह के पार्टीशन होते हैं। जो मेन वाला होता है उसी के साथ ही दूसरा जो होता है उसमें भी स्लज होता है जो कि मेन ही टैंक होता है, और तीसरा वाला जो होता है वो होता है वेस्ट वाटर के लिए यानी आउटलेट के लिए। ओके, जो मेन है वो होता है इनलेट के लिए और उसके बाद जो दूसरा वाला होता है वो भी होता है स्टोर करने के लिए जो भी वहाँ पे स्लज आएगा, और तीसरा वाला जो है वो रहेगा आउटलेट के लिए। ओके, तो उसका साइज़ मैं आपको बता देता हूँ, याद रखिएगा। सबसे पहले आपको उसका जो साइज़ देना है वो देना है चार फीट। उसकी जो चौड़ाई है वो आपको चार फीट देनी है, कुछ इस तरह से। ओके, उसके बाद उसका जो अलग अलग तीन पार्टीशन है उसमें का एक पार्टीशन का जो साइज़ है वो आपको देना है अढ़ाई फीट। अढ़ाई फीट से कम आपको वहाँ पे एक पार्टीशन का साइज़ नहीं देना है, जो कि ब्रिक वर्क छोड़ के, ब्रिक वर्क छोड़ के आपको वहाँ पे बीच में जो उसका डिस्टेंस होना चाहिए वो होना चाहिए अढ़ाई फीट। और उसके साथ उसकी जो हाइट देनी है, जो आपको हाइट होती है जो नीचे आप ग्राउंड में उसका एक्सकेवेशन करते हो, वो आपको कम से कम पाँच फीट वहाँ पे देनी है। तो आपको समझ में आया होगा, अढ़ाई फीट बाय चार फीट बाय पाँच फीट का आपको एक जो ब्लॉक है वो बनवाना है। इस तरह के आपको अलग अलग तीन ब्लॉक बनवाने होंगे, जो कि डायमेंशंस मैंने आपको बताए उसी हिसाब से अढ़ाई फीट बाय चार फीट बाय पाँच फीट के अलग अलग तीन ब्लॉक आपको वहाँ पे बनवाने हैं। ओके, तो वहाँ पे कुछ इस तरह से उसका साइज़ आप अरेंज कर सकते हैं। और मेन जो टैंक है वहाँ से आपको जो स्लज है वो आगे जाने के लिए नीचे से आपको वहाँ पे ब्रिक वर्क में गैप रख देना है, ताकि जो स्लज है वो आसानी से आगे बढ़ सके। और उसी तरह से तीसरा वाला जो पार्टीशन है वहाँ पे आपको ऊपर से वहाँ पे गैप रख देना है, ताकि आपका जो वाटर है वेस्ट वाटर वो आसानी से जो तीसरा नंबर का जो ब्लॉक है उसमें जा सके और वहाँ से जो आउटलेट है वो आपको गटर में जाएगा। तो कुछ इस तरह से वहाँ पे आपको वर्क करना है। ओके दोस्तों,
तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों इसी तरह के मैं सिविल रिलेटेड वीडियोस आपके लिए लाता रहता हूँ। जब भी आप अपने घर का कोई भी काम करते हो या आप सिविल इंजीनियर हो तो ये जो चैनल है वो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहने वाला है। तो चलिए दोस्तों इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और उसी के साथ ही बेल आइकॉन भी ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि मैं आपके लिए जब भी नया लेटेस्ट वीडियो लाऊंगा उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो दोस्तों ये जो वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो ज़रूर लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा, ताकि आपको दोस्तों को, रिलेटिव को इसका जो फ़ायदा है वो हो सके। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद दोस्तों।